गुड मॉर्निंग दोस्तों कैसे हैं आप सभी लोग स्वागत आपके एक नहीं वीडियो में तो निखिल शर्मा व्लोग जिनार सब लोगों का आर्थिक स्वागत है जी तो जी आज वापिस है निखल चुके हैं भाई रोतांग पास का अपडेट देने के लिए आप सब लोगों को ठीक है जी और आज है डेट आप देख लीजिए 6 नवंबर 2024 आपके सामने है और सुबह का टाइम हुआ है भी आठ और अपी मनाली में टेंप्रेचर है 9 डिगरी Celsius सुबह सुबह निकल गए भाई सुबह सुबह निकलना का आपको पता यह फाइदे ही बहुत होते हैं कि आप सबसे पहले तो टाइम से पहुंच जाओगे आप ट्रैफिक से बच जाओगे ठीक है जी और सुबह सुबह यह होता है जी जितने जल्दी आप निकलो होगी उतना जल्दी आपके लिए फाइदा है और अभी तो पहुंच चुक है वाई वशिश चौक मनाली यह आप देख लो और यहां से लगबग 70 किलोमेटर का डिस्टेंस है रोतांग पास का जैसे कि आपको मैंने पहले भी बताय हो है और मनाली की रोड कंडिशन्स मैं आपको रेगुलर अपडेट दे रहा हूँ आप देख सकते हो आपके सामने है जी यह रास्ता लदाक कश्मीर ठीक है जी और जिस्पा बारालाच पास काजा रोतांग पास हर जगह यही यही रास्ता जाता है आप यहीं से जाना पड़ता है आपको हो कि तो चलते हैं जी आगे आपसे बात करते करते आगे चलते रहेंगे देरे देरे मौसम का मज़ा लेते लेते और रास्ते के मज़े लेते आपको स जादा ठंड बढ़ चुकी भाई आज भी जब मैं सुबह साथ बजे उठा था ना नाने दोने के लिए तो भाई लगबग टेंप्रेचर था मान के चलो 5-6 डिगरी अभी तो फेर भी आठ नो डिगरी है थोड़ा थोड़ी सी दूप निकल गई आपके सामने देख सकते हो अ मैंने सोचा क्यों ना आपके लिए एक और रोतांग पास की वीडियो बना दूं भाई अपने गाड़ी लेके आ चुके हैं सामने बेयास रिवर का फ्लो आप देख सकते हो कोई यहां पर बाढ़ बाढ़ की कोई दिक्कत नहीं है बहुत लोग गलत वीडियो डालते ना जै यहां से पूरा गोल चक्कर मारके यहां से आगे जाते हैं और यहां से लगबग पलचान है अब 2.5 किलोमेटर और भाई यह है कुछ अभी तक का अपडेट देने के लिए आपको बता रहा हूं कि जैसे यह रास्ता जो है पीछे से जब मनाली से आते हो यह रास्ता जो रा बाकि इस रास्ते से भी कभी नगभी पक्का चलेंगे और यहां पर देख लो जी सामने पलचान गाउं आ चुका है ठीक है जहां पर आपको पता है अभी कुछ टाइम पहले बाड आई थी और बहुत जाता नुकसान हुआ था लेकिन सलीट है भाई हमारे बी आरो वालों क उस और्गनाइजेशन ने इतना तगड़ा काम किया कि वाई इस रास्ते को बंद नहीं होने दिया चंद घंटों में या फिर मुश्किल से एक दिन में इसको वाई मतलब कि गो थू कर दिया ओपन कर दिया पीछे आप देख सकते हूं राइट से लेफ्ट साइड में कितने तगड़ा यहां पर बाड आई थी और नुकसान तो खेर काफ़ जादा हुआ नहीं था थोड़ा बहुत नुकसान हुआ था जानमाल का तो खेर नुकसान नहीं हुआ था लेकिन यह है कि तल गया जो भी था बागी भाई आप देखो सामने रोड कंडिशन कितनी प्यारी है और मौसम बहुत खूबसूरत है भाई बहुत खूबसूरत मौसम है अभी हम और 10 से 12 मिनट में पहुंच जाएंगे अपना सोलांग वैली ठीक है जी पलचान से सोलांग वैली तक आपको मुश्किल से मुश्किल 10-12 मिनट लगेंगे लो जी पहुँच चुके हैं भाई सोलांग वैली यहाँ के सामने सोलांग वैली है और यहाँ पर कुछ नजारे हैं सोलांग वैली के सुबा सुबा लगबग साड़े आठ बजे का टाइम है जी अभी मनाली से सोलांग वैली का डिस्टेंस लगबग 12-13 किलो मेटर है और आप को मुश्किल से मुश्किल 25 मिनट लगेंगे ठीक है जी और अभी तो खेर आपको पता सुबह सुबह का टाइम था कोई ट्रैफिक बिल्कुल भी नहीं था तो आदा गंटा लगा मुझे भी 25 मिनट पहुंचने में और भाई यह कुछ वियू है आपको पता है भाई जब यहा स्नौफॉल हो जाएगी जैसी पहाड़ों पर स्नौफॉल होई उपर रोतांग पास और यहां पर स्नौफॉल दिसंबर में पूरे पूरे चांसी है हो सकती है तो अगर आप मनाली आने का प्लैन कर रहे है ना भाई प्लीज आपसे रिक्वेस्ट गरम कपड़े लाओ अपन और आपको भाई बिल्कुल भी और छोटे बच्चों के साथ अगर आप ट्रैवल कर रहे हो तो आप बिल्कुल आपको गरम कपड़े की रिक्वाइर्मेंट होगी और अगर आप मनाली आने का प्लैन कर रहे है आपको कॉटेज बुकिंग चाहिए अगर आपको यहां से आप यहां से आगे चलते हैं यहां से अटल टनल जाएंगे वहां पर एक ब्रेक लेंगे पांच बिनट कर उसके बाद आगे मूव आन करेंगे तो जी सुबसुबा आने का यही फाइदा होता है कि पहले तो आप माउंटेन का व्यू देखिए कितना बड़ी आविव आ रह प्रेश कोई भी नहीं मिली भाई अराम से अपना चल रहे हैं ठीक है जी और यहां से अटल टनल रहा गया लगबग दो किलो मिटर तो जी पहुँच चुके हैं भाई अटल टनल आप देख सकते हैं आपके सामने अटल टनल है और इस टेम यहां पे बिलकुल भी टूरिस न अटल टनल के साउथ पोटल पे उस साइड है इसका नौर्थ पोटल और भाई आप देख लो उपर पाड़ो में स्नो गिरी है पहले की स्नो है यह लेटेस्ट वली नहीं है ठीक है जी अभी तो फिलाल सबके सब लोग स्नो का वेट कर रहे हैं और भाई एक अपडेट आपक अगर आपको भी रिक्वार्मेंट है होटेल की या फिर कार बुकिंग की या फिर लदाग पेकेजिस की कश्मीर आपको कहीं भी गुमना है मनाली में अगर आपको टेक्सी चाहिए किसी भी सर्विसिस के लिए आप नीचे दिएगए नंबर पर आप कॉल कर सकते हैं अगर पता ही है सीजन का कहीं भी आप जाओगे तो आपको रेट काफी सदा हाई मिलने वले तो वाई आपसे ये रिक्वेस्ट है कि अगर आप आना का प्लैन कर रहे हैं नवंबर में कभी भी या फिर दिसंबर जनवरी में कभी पर प्रॉल करिए और आप बुकिंग करिए ताकि कि आपको लास्ट मोमें पर कोई भी प्रॉब्लम ना हो और यहां पर फिलाल तो इतना ही अपडेट है जी बाकी आगे चलते हैं भाई रोतांग पास की और यहां पर आमें पहुंचने में लगा लगबग पैंतालीस मिनट लोजी अटल टरनल में एंटर हो चुके हैं भाई स्टार्टिंग में तो इसकी स्पीड लिमिट आती है 40 किलो मेटर और बीच में जाके इसकी स्पीड लिमिट आ जाती भाई 60 किलो मेटर आप देख सकते हैं ठीक है जी और स्पीड के हिसाब से ही चले हैं हमेशा ज़्यादा ओशियारी करते हैं कुछ-कुछ लोग तो भाई टाइमिंग वगरा है, इसका कोई टाइमिंग निये जी, आप इसमें कभी भी आ सकते हैं, 24x7 ये ओपन रहती है, ठीके जी, हाँ वो बात अलग है कि अगर स्नौ फॉल हो जाए, वेदर कंडिशन्स खराब हो जाएं, उसको छोड़के ये हमेशा अभी आप आएंगे नौंब में तो फिलाल ये ओपन ही है, लो भाई, यहाँ पर ओटेकिंग करना बिल्कुल भी अलाउड नहीं है ना, और पीछे से गाड़ी हॉरन मार रही ही बार-बार मुझे, ठीके जी, देख लो आप, अब मैं इसको कहा साइड दूँ भाई, यहाँ पर अलाउड ही नहीं है, त यहाँ बार-बार डिपर मार रहा है भाई, जाने देते हैं भाई इसको, वैसे रास्ता तो यार, जगा बनेगे नी भाई, मैं तो ऐसे रिस्क ले नहीं था, क्या फाइदा गाड़ी है, वैसे भी यहाँ पर एक टाइम पर एक कोई बाइक वगर होती है, तो बंदा पास भ बता नहीं है इतना भाई कि यहाँ पर अलाउड नहीं है और फिर भी एक्तम चिपका की रिखी हुए गारी देखना भाई, कैसे लोगे आ रहा है, बिल्कुल ही मत करा करो भाई, जब यहाँ पर अलाउड है, नहीं, सब कुछ मना कर रहा है, तो रूल्स के हिसाब से चलो न इतना ही जल्दी है, तो भाई, साइड में रोड़ा जाओ, वहाँ पर जाके, यह देखो, फिर और मार रहा है, बाई, रुख जा, दोचार किलोमेटर ही रहा गया, चले जाना आगे मेरे बाई, भाई, मैं तो साइड दूंग अनी, क्योंकि भाई, और आप भी साइड मत देने, भाई, ऐसे लोगों को, ठीक है न, दो किलोमेटर रह गये यहां से, और इस भाई को सबर नहीं हो रहा कि भाई, दो मिनिट रुख जाए, दो किलोमेटर, दो-तिन मिनिट में कवर कर लोगे और होरन पर होरन मारे जारह है भाई, पता नहीं किस बात के चल्दी है भाई, जाद ही देख है है तो भाई, गाड़ी उड़ाते हैं चले जब यहां से और यही हो सकता है, और क्या हो सकता है कहां जा रहा है यह देख रहा है यह देखरा वहाईद है जा यह बन्त इतना ओवर टेक करके ईख यह बता हूं रोड अधनर से पता नहीं क्या बोलते हो गाल समझ नहीं आया इंप पता नहीं कि इस बात की जल्दी उती होती लोगों को यार जैसे बेफ़ोफ लोग है इतनी जल्दी है तो भाई और जल्दी आके 6 बजे आके चले जाये करो खीक है और दूसरे लोगों को परिशान मत करा करो खीक है भाई और आप भी भाई अगर वीडियो देख रहे हो न तो प्लीज कभी भी ऐसे लोगों से डरना मत और मार रहे हैं तो आप साइट देने के चक्कर में कुछ उल्टा सीधा हो जाए तो फिर दिक्कत हो जाएगी आराम से चलो अपना इनको अगर जाते जलती है तो भाई चले जाएंगे आगे कोई बात नहीं लो जी इसी के साथ अटल टैनल भी कंप्लीट कर लिए हमने दस मिनिट में ठीक है जी और यह लो जी यहां पर देखो क्या बड़िया मौसम है एकसी कड़कती दढ़कती दूब निकली हुए है ना यह जी अटल टैनल का नौर्थ पोर्टल ठीक है जी और इस ब्रिज को क्र करके हम जाने वाले हैं आज राइट साइड क्योंकि रोतांग पास है और पिछली बार हम देखा होगा आपने मेरी वीडियो में हम जिस पा गए तो तो हम लेफ्ट साइड गहते सिसू वाली साइड यह सिसू वाली साइड है जी और यह है राइट साइड में रोतांग वाल अगर आपको रोकना है थोड़ा सा आगे जाके रोकवाऊ आप लगबग पचास मेटर आगे जाके यह जी लो जी यहाँ पर सर ने रोक ले जी सर कटाओ बताओ कितनी की यह तो अगरी नमबर हो ले गाडी नमबर एक दोसर बेकिया पर फीस कटती है आप सब लोग कटवाओ यहां पर लो सर आज पूरा दिन अच्छा कल भी पूरा दिन लो भाई देखो भाई यहां पर जासे कि मैं आपको पहले भी दो तिन पर दिखाए हुए यह आपको गाड़ी का कटेगा नंबर जी और नौन एच्पी की गाड़ियां कटती हैं आपके मतलब जो एच्पी रेजिस्ट्रेशन नहीं है ठीक है जी तो दोसर बेगी है भाई यहां पर आप सबसे यही है कि भाई यहां पर कटवाओ बिल्कुल ठीक है जी बिल्कुल कटवाना चाहिए भाई ताकि डेवलप्मेंट अथोरिटी ऐसे कोई सरकार का या ऐसे कुछ गलत नहीं है कि भाई बिल्कुल आपको परची काट के देंगे और पूरे 24 गंटे के लिए वैलिड है कल का पूरे दिन चले गा यह कह रहे है ठीक है जी तो चलते हैं जी यहां से अब लगबग अटल टरनल को क्रॉस करने के बाद यह आपकी परची कट देगी 2 किलो मेटर के बाद और यहां से कोक सर रहे गये जी 7 किलो मेटर ठीक है जी और आगे चलते हैं भाई रोड के नजारे आप देख लो बहुत बड़ी है रोड बनाई है भी आरो वोलोने मैं बार-बार जिक्र इसलिए करता हूं क्योंकि भाई जो चीज तारीफ के लाइक है उसको तारीफ करनी चाहिए बिल्कुल यहां पे पहले आज से 7-8 साल पहले क्या रोड ह होती थी बहुत लोगों को पता ही है और आज क्या रोड है तो बहुत लोग बोलते हूंगे बार-बार बीयारो वला बीयारो के तारीफ करता रहता है तो वाई वह इसलिए क्योंकि यार अब देखो इतनी अच्छी रोड है हम सब के लिए बनाई है ना तो आम लोग इजी ठीक है जी तो इसलिए भाई टेक्स वगएरा जो भी होता हमेशा कट्वार लेना चाहिए या फिर टोल वगएरा वह हमारे लिए ही होता है लो जी पहुंच चुके हैं कोकसर और कोकसर में यहाँ पें चेकिंग हो रही है जो आपने परमिट लिया है उसकी चेकिंग करेंगे यहाँ पर आगे ट्रेवलर खड़े ही मैं आप देखो लो जी प्रमिट चेक करा के आगे बढ़ चुके हैं और आपको कोकसर में काफी जादा आपको खाने पीने के औप्शन मिल जाएंगे ब्रेकफास्ट डिनर यहां पे आप कर सकते हैं लंच वगेरा चाय मैगी प्राठा कुछ भी आपको कॉफी अगर छोड़ा बहुत लेना है तो आप ले सकते हैं और चलो जी चलते हैं और अभी आगे ग्रामफू आएगा ग्रामफू में भी चेकिंग होगी हमारी मतब पर्मिट चेक होगा पर्मिट भाई आप हमेशा लेके चलें साथ क्योंकि विदाउट पर्मिट आपको यहां पे आगे नहीं जाने देंगे रोतांग पास के लिए ठीक है जी और पर्मिट की कॉस्ट मैं आपको बता देता हूँ साड़े शेसर रुपे है पर्मिट की कॉस्ट रोतांग पास की वैसे तो साड़े पान से अगर आप खुद निकालते हैं अगर आप किसी के थूर निकल बालते हैं तो सिक्स फिफ्टी है ठीक है जी और दोसर बेकी जो पर्ची गटते मैं आपको वो पहले ही एडवांस ने बता दी है आप देख सकते हैं जी और यहां के खुबसूरत नजारे तो क्या ही कहने यार वादियों में आने के बाद यहां पर रोतांग पास की दूरी है 19 किलो मेटर अभी और अराम से चल रहे हैं और अभी हमारी गाड़ी चल चुकी है घर से लगबग 45 किलो मेटर और जी कुछ टाइम के बाद रोतांग पास भी अफिशली क्लोज हो जाएगा जब यहां पर हेवी सनोफॉल होगी न तो फिर बिलकुल क्लोज करते थे हैं इसे फिर आना थोड़ा सा मुश्किल होता है तो आपके लिए तभी मैं लाइव वीडियो बना रहा हूँ ताकि आप तक प्रॉपर इंफरमेशन पहुंच सके और यार प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर दो और शेर भी कर दो अपने फ्रेंट्स का लीक के लिए मैक्सिमम कॉमेंट्स करो ताकि मैं भी आपके लिए और ज़्याद अच्छी वीडियो बनाता रहा हूँ आगी फ्यूचर में मेहनत लगती है काफी ज़्यादा वीडियो बनाने में स्पेशली ऐसा नहीं होता कि बस गाड़ी उठाई और चल दी भाई और बस कैमरा ओन किया पूरी स्ट्रेटेजी करनी बढ़ती भाई कि कब जाना है कैसे जाना है कैसा मौसम होगा कैसा नहीं तो काफी ज़्यादा मेहनत लगती भाई तो आपसी भी एक रिक्वेस्ट है कि प्लीज आप ना वीडियो को सब्सक्राइब करतो चैनल को सब्सक्राइब करतो वीडियो को शेयर करतो मैकसिमा अपने कलीक्स के साथ ताकि और प्यार दिखाओ यार जाता से जादा बस मैं तो यही बोलूँगा जाता से जादा प्यार दिखाओ गए तो आपका भाई आपको और भी उंचाईयों पर ले जाएगा आपके साथ आपको वर्चुल ट्रैवल कराऊंगा मैं और आपको प्रॉपर इंफरमेशन देता रहूंगा तक कि आप भी अगर मना लिया आएं या फिल कहीं भी आएं आप मेरी वीडियो देखके तो आपको प् उसदे कि आपको आपको मैं अबरे प्रॉमिस करता हूं हमेशा आपको बडिया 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 content मिलते रहेंगे बडिया बडिया आपको वीडियो बना के देता रहूंगा जी बस एक request है कि आप प्यार दिखाओ उझाल ओर यह आप नजारे भी देखो जी कितने बडिया नजारे हैं और काफे ज़्यादा हाइट पर आ चुके हैं और इस विउ के तो क्या कहने यार हर मोड पर न ऐसा लगता है कि वास गाड़ी रोके इनको देखते ही रहो और इतने बहतरीन बहतरीन विउ है न ये देखो यह गया विईव जादा अच्छ है फिर अगले मोड पे यह विई जादा अच्छ है और बहुत अच्छ है यार विईव आप देखो और चलते हैं जी आगे लगबक 17 किलोमेटर और स्नोफॉल का वेट कर रहे हैं तो आपके लिए प्रॉपर इंफॉमेशन मैं एक और वीडियो बनाके दिखाऊंगो आपको स्नोफॉल की रोतांग पास में और मनाली में भी नेक्स मन्त पूरी उमीद है स्नोफॉल होने की और टेंपरेचर काफिर जाता डाउन होगे जो नीचे को जाघर है यह जाता है काजा थीक एज काजा यह रास्ता जाता है और KHाजा भी जल्दी जाएंगे लेकिन आगर रोड काफी जादा है और ठंडी ठंडी हावाज चल रही यहां पे ना और काफी जादा मज़ा द्राइविंग करने में आपको पता ही है प्वाड़ों पर ड्राइविंग करने का कितना जादा मज़ा है चलो जी आगे चलते हैं यहाँ से भी रोतांग पास है 15 km जी अटल towards कर ले के बाद भाई नेटवर्क बिल्कुल उड़ जाते हैं जी ओके और ऐट यह टेल दोनों के तो नेटवर्क व euro नहीं हाते तो आप उसे हसापी प्रिपेर ऊठेयर को के आना ठीक है जी और रोतंग पाउस पर तो खेर होगा वाई इतनी देद होगा जहां पर चल रही है भी कि के जी यहां पर इनको थेक्ट क्या पन्ना ना आ सकते हैं और लो जी तूरिस्ट थोड़ा बहुत आना स्टार्ट होगे वाई अपी सुपर सुपर को टाइम में ना वी और 11-12 एक बहुत तक यह पर पूरा पैक हो जा अमलेड वगेरा और लो जी लो रोतांग पास 13,000 फीट पर अभी हम खड़े होएं और यहां पर आके भाई ज्यादा एक्टिविटी मत करना मत्ता में जाता उचलना कोतना मत भागना दोड़ना मत क्योंकि सांस चड़ जाती है ठीक है और बहुत से लोग यह बोलते हैं कि बहुत लोग ऐसा वीडियो मनाते हैं कि यहां पर मतब सांस चड़ जाती है ऑक्सिजन से लेंडर लेकर आना ऐसा कुछ भी नहीं है चोटे-चोटे बच्चे में आपको दिखा दूँगा भी आ रखें चोटे-चोटे बच्चे भी आ रखें और ऐसा कुछ नहीं है वसी है जाना ंचना कुटना मात पता सांस चड़ जाते है कि आपकी आपकी जादी शक्या है और उस deport कमइन भी आप करते हैं कि आहां है वह उसीज़ घं-चोटे इर highestsak thoseya przyzn, this can도 no other हैं यह आपने पास के नजारे हैं यह कुछ और सामने स्नोपीक माउंटेंज आजेंगे काफी जादा बरफ पड़ी हुई है फिर वह पहले के बरफ है भी फ्रेश स्नौफॉल का तो यार सब को भी वेट है मैं आपको बता हूँ सब के सब बहुत लोग मेरे को कॉल करके बारिश हो जाएगे ना यहां पर अगले आदे गंटे में स्नौफॉल लिख जाएगा और यह देखो भाई कितने कपड़े मेरे ओड़ रहे कितने तेज हवा चल रही है तो स्नौफॉल कभी हो जाएगी बाकी नेक्स्ट वीक शायद कुछ परसेप्शन है मत अब कुछ तो स्नौफॉल होगा यहां पर प्रेडिक्शन शायद दिखाई गई है और देखो अनर्स टैम की होगा तो भाई मैं वापेस से आजहूंगा आपके लिए वीडियो बनाने कोई दिक्कत नहीं है बहुत छोटी सी चीज़ है बाकी आप चैनल को रेगुलर अपडेट्स के एकटम सई इंफर्मेशन अपको देने की कोशिश मेंशन करता हूं देखो बाई चोटे-चोटे बच्चे आ रखें यहां पर और सब कुछ नहीं यहां पर आप सब लोग पीज़ी आ जाते हैं पागी यह देखो कितने शांदर लग रही यार ATV 4x4 कितने बड़िया लग रही है यह 4x4 है भाई खावा देखो कितने तेज चल रहे हो भाई ठंड यहां पे इस ताइम 4 डिग्री टैमिरेचर है भाई जादा नहीं है और नेक्स्ट वीक है ना नेक्स्ट वीक ये बोल रहे हैं कि शायद स्नोफॉल हो सकता है भाई मौसम खराब है अब देखो कुछ नहीं कहा सकते हो किसमत की उपर है भाई मैं नेक्स वीक भी आने की कोशिश करूँगा पका आपको अपडेट दूँगा एक बार ठीक है जी गर्मगरम और भाई पिछले 10 मिनट से मैं बाहर खड़ा हूँ ना इतना थंड़ा इतनी थंड़ा ना मैं आपको क्या बता हूँ बोल अभी नहीं जा रहा है और हाथ पाउं सब सुन हो गए है इतनी धूप होने के बावचूद भी इतनी थंड़ा है भाई क्या बता हूँ मैं आपको बहुत जादा थंड़ा भाई है एक तम कुल फी जम गई बोला भी नहीं जा रहा आप तो चलो जी इसको इंजोई करते हैं और फिर चलते हैं मनाली की और लो जी लगबग पौने 11 बजे भाई हम रिटर्न कर चुके हैं मनाली की और ठीक है जी और कैसी लगी जी आपको वीडियो प्लीज कॉमेंट करके बताएं आप सब्सक्राइब करें चैनल शेर करें वीडियो मैक्सिमम अपने कलीक्स को फ्रेंड्स को अपने नोन में जितने भी आपके लोग हैं और यहां पर यार एक चीज मुझे थोड़ी लगती है कि यहां पर वाश्रूम होना थे ठीक है और भाई 15 नवंबर तक पूरे पूरे चांसी हैं कि यहां पर ओफिशली रोतांग पास को क्लोस कर दिया जाएगा तो 15 नवंबर से पहले अगर आप रोतांग पास प्लैन कर रहे हैं तो आप इसीली आ जा सकते हैं और 11-12 नवंबर को प्रेडिक्शन है कि स्नोफॉल होगी प्रेडिक्शन है जी कोई कनफॉर्म नहीं है मैं आपको पहले ही बता रहा हूँ प्रेडिक्शन है स्नोफॉल हो सकती है मौसम खराब है उस दिन आप चेक भी कर सकते हैं गूगल में और मौसम खराब है तो भाई प्र बिल्कुल ही आकी फोटो मत खिचवा हूँ यार रोड तो चलाने गाड़ी चलाने के लिए होती है ये देखो भाई सब हमारे काँ खड़े है तो भाई मैं बात कर रहा था है प्रेडिक्शन है कि स्नॉफॉल हो सकती है बाकी मैं भी आने की कोशिश करूँगा जी 12 नमंबर के असपास वापी से एक बार आज तो 6 नमंबर है 12 नमंबर को आने की कोशिश करूँगा देखूँगा अगर स्नॉफॉल की चांसिस होंगे ना तो मैं जरूर आऊंगा एक बार वापी से आपके लिए अपडेट लेकर ठीक है जी बागी बाई रोतांग पास आने से पहले बिलकुर आप पैक होके आना मतलब स्वेटर जैकेट अच्छे से इनर वगेरा ना गरम कपड़े पैन के आना अच्छे से कैप वगेरा बिलकुल भी भाई यहां पे आप बच्चों के साथ आ रहे हैं या फिर अपने किसी भी एजड लोग के साथ आ रहे है ना तो आप रिस्क मत ले ना क्योंकि यहां ठंड बहुत होती है और बिमार हो जाओगे जल्दी से लोग बिमार हो जाते हैं ठीक है जी तो भाई चलो जी चलते हैं मनाली के और आपको वीडियो कैसे लगी प्लीज लाइक करो कॉमेंट करो शेर करो एंड मनाली अगर आप प्लैन कर रहे हैं लदाग प्लैन कर रहे हैं या फिर कश्मीर प्लैन कर रहे हैं यह देखो भाई इनको तोला साइड अट जाओ भाई या फिर आप कश्मीर प्लैन कर रहे हैं ठीक है जी तो आपको पैकेजिस चाहिए अगर या फिर अगर आपको टेक करबानी है मनाली की या फिर अगर आप मनाली रोतांग पास plan कर रहे हैं टेξी अगर आपको डिये ठीक है जी और कश्मीर complete आप हम आपको package बना के देए लद्दाक का package बना के देंगे taxis service proper एक एक चीज ठीक है जी और सारी authenticity के साथ हम आपको package बना के देंगे तो आपको नीचे देगए number पे आपको call करना है जी आपको अपनी requirement बतानी है और हम आपको बड़ी असा एक package बना के देंगे और मनाली में भी cottage की requirement है तो आप नीचे देगए number पे same number पे आप call कर सकते हैं आप से मिलते हैं जी next week वापिस एक बहुत subscribe कर लो भाई follow कर लो ताकि आने वाले update आपको regular मिलते रहें और ठीक है जी good luck take care bye bye thank you so much for supporting